दो दोस्तों की कहानी। एक बार की बात है, एक छोटा सा लड़का था जिसका नाम अमन था। अमन एक बहुत ही दयालु लड़का था। वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहता था, चाहे वह कोई भी हो। एक दिन अमन अपने स्कूल से घर जा रहा था जब उसने देखा कि एक छोटा बच्चा रो रहा है। एक कुत्ता बच्चे के पीछे भाग रहा था, जो उसे काटने की कोशिश कर रहा था। अमन दौड़ा और बच्चे को कुत्ते से बचाया। बच्चे का नाम रवि था। रवि अमन का बहुत आभारी था। उसने अमन को बताया कि वह शहर में रहता है और वह अकेला और डरा हुआ महसूस कर रहा था। अमन ने रवि को दिलासा दी और उसे बताया कि वह उसको दोस्त बनना चाहता है। रवि और अमन जल्द ही अच्छे दोस्त बन गए। वे हर दिन एक साथ खेलते और एक साथ समय बिताते थे। अमन ने रवि को अपने शहर को दिखाया और उसे अपने दोस्तों से मिलवाया। एक दिन अमन और रवि एक पार्क में खेल रहे थे जब उन्होंने देखा कि एक लड़का एक छोटे से जानवर को पीट रहा है। अमन दौड़ा और लड़के को रोका। उसने उसे बताया कि जानवरों को मारना गलत है। लड़का अमन की बात सुनकर शर्मिंदा हो गया। उसने अमन से माफी मांगी और जानवर को छोड़ दिया। अमन खुश था कि उसने लड़के से जानवर को बचाने में मदद की थी। अमन और रवि ने कई और सालों तक दोस्ती की। उन्होंने एक साथ बहुत सारी यादें बनाईं। अमन हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहता था और उसने रवि को भी वैसा ही बनने के लिए प्रेरित किया। अंत में अमन बड़ा हो गया और उसे एक नौकरी मिल गई। वह एक दूसरे शहर में रहने चला गया, लेकिन वह रवि को कभी नहीं भूला। वह अक्सर उसे फोन करता था और उसे बताता था कि वह कैसा है। एक दिन अमन को पता चला कि रवि बीमार है। वह रवि से मिलने के लिए अपने शहर वापस आया। वह रवि को देखकर बहुत दुखी था। वह जानता था कि रवि जल्द ही मर जाएगा। अमन ने रवि को बताया कि वह उसके लिए कितना मायने रखता है। उसने उसे बताया कि वह उसे हमेशा याद रखेगा। रवि अमन की बात सुनकर मुस्कुराया। उसने अमन को बताया कि वह एक बहुत ही अच्छा दोस्त है। उसने अमन को बताया कि वह उसे कभी नहीं भूलेगा। रवि कुछ दिनों बाद मर गया। अमन बहुत दुखी था। वह जानता था कि वह कभी भी रवि को नहीं भूलेगा। वह उसे हमेशा अपने दोस्त के रूप में याद रखेगा। सीख। अमन की कहानी हमें सिखाती है कि दूसरों की मदद करना कितना महत्वपूर्ण है। यह हमें एक अच्छा इंसान बनने में मदद करता है और हमेशा अच्छा काम करना चाहिए और अच्छाई का साथ देना चाहिए।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।